लेकिन वैसे मौसम कैसे है? थंडा थार मौसम में था, अच काफ़े दिन बाद घर से बाद निकला था, मैंने का हैं, काफ़े थंडी थंडी सी हमाई चल रहे हैं, उतनी थंडी नी जितनी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, हमने निवेंबर में बहुत ज़दा बात की थे, कि दिसंबर बहुत चल्ड होगा, क्या ये उतना चल्ड है, जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, अब भी छे दिन बागी है, तो छे दिन में क्या होने जा रहा है, क्योंकि सुना यही था, साइपेरियन हमाई जब आएंगी, क अच्छा, बस पर बेशो, इतनी भी ठांड नहीं है, एसी से आपना हीटर पर कर लिया, मेरी बास सुनें, जो ठांड लहुर में पढ़ी है, इसलामबाद में रावल में आपको हमाँ जाके क्या होगा, कराची वाले इसके हिसाब से तयार होते हैं, कराची वालों के लिए यानि मसीर ठंड कब एंजॉई कर सकेंगे, हमाँ ऐसा मौझूद है, जवाद मेमन साब, जवाद आपकी तो सरदी से बात हो जाती है, आप मुझे आगे कहते हैं, मेरी सरदी से कल पर सो आज बात होगी है, अब सरदी क्या कह रही है, देखें, महें आज सुबही बात हुई और उसने ये कहा कि संडे से दुबारा आ रही है, ठीक ठाक सरदी एक बार फिर जो है, वो कराची सिंगल डिजेस्ट में चला जाएगा, अगें एक वीक वेस्टर्ण डिस्टर्बिंस पाकिसान में दाखिल हो रहा है, एक गात दिन में, वीक है तो मैकसिमम एक से दो दिन जैसी ये सिस्टम निकलेगा, तो फिर तेज साइबरियन हवाय जो है, दोबारा बलोचस्तान और सिंग में जो है, अब सिवियर कोल वेव आईगी, बलोचस्तान के कवेटा, जियारत इन आलाकों में, माइनस एड, माइनस तैन, माइनस एलेवन तक जा सकता है, और सिंग के जिसे सिंद का मरी का जाता है, वहाँ पर भी जीरो या माइनस वन तक जा सकता है, तो जो मरी नहीं जा सकता है, वहाँ पर एंजॉय करें, और आपने जुरूर किसी को कहा होगा, एकर स्नोफॉल देखने चले, तो कोईटा बरफपारी होने वाली है, इस इन दाट? विकेंड तो हमारा ही है ना जार, विकेंड तो जा सकते है, आप कीजेगा ना, यानि जो लोग जाना जाते में वो जा सकते, इस दरान बारिश को इमकान है कि कराची में बारिश को इमकान नहीं है, अट लिस्ट डिसेंबर में, लेकिन अगें आपको लास्ट याद होगा क हमने कहा था कि December के Last में या January के First Week में Western Disturbance Strong नजर आ रहा हैं कि यह जनवरी के físt वीक में जो है वो effect करेगा और जादा effects जो है इसके वो बलोचिस्थान Aujourd не awanomy के सिंड में included कराची उसमें नजर आ रहा रहा है कि बारिष आक ने पारिश हो सकती हैं लेकिन आप हमें कहीं लेकर जाएं, वहां पर भी हम जासादें जहां पर नेट ना हो, जहां सिगनल ना आते हूं, तो नौदर अरियाज में क्या सिच्विशन होगी आइंदा पांच दिनों में? नौदर अरियाज में देखें, बरफबारी रहेगी, पहाड़ों पे तक्रीमन 8000-8000 फिट के उपर जो अरियाज हैं, वहां पर बरफबारी के काफी अच्छे इमकानात हैं, क्योंकि बैक टू बैक सिस्टम्स आ रहे हैं, बारिशे रहेंगी, काफी शदीद थंड रहेगी, और यह जो सिवियर कोड़ बैब आईगी, यह नौदर अरियाज को ही एफेक्ट करते हुए, फिर बलोचस्तान और फिर एंड में जब हम सिंद आते हैं, पहले के-पी के मुतासिर होगा, वहां पर सबसे जदा थंड होगी, बिल्कुल, फिर आइसता आइसता अपर यहां के जो अपर अरियाज हैं, यहां पर ठंड होगी जयादा, वैसे आज कराची का कम से कम धरज़ा है, हरारत कितना रिकॉर्ड हुआ है, और कुछ अरियाज में अगें वही एक से दो डिग्री का आपको बता है, डिफरेंस होते हैं, नो तेन अरियाज में थोड़ा से नो से दस डिग्री आप कह सकते हैं, लेकिन नेक्स्ट वीक के स्टार्ट में, यानि के संडे या बाई मंडे, या अगीन जो है, वो सिंगल डिजिट्स और मिनिमम पांस से चे डिग्री दोबारा जो है, वो ड्रॉप हो सकता है कराची में, इसके साथ साथ काफी तेज हवा तो बारिश मिल सकती है, तो वहां पर धुन कुछ टाइम के लिए कम होगी, लेकिन अगें जैसे ही ये कोड़ वेवाइगी, तो फिर ये धुन जो है वो शदीद हो जाएगी और वाइट स्पेड होगी तो जो लोग प्लान कर रहें जाने का वो प्लान केंसल कर दें, अगर प्लान कर रहें वीकेंड का तो चीक है प्लान कीजिए बट प्लीज एथियाद जरूर कीजिए, अगर किसे वक्त धुन्द ज्याद है तो उस वक्त ट्रेवल ना कीजिए, उन आर्ज में ट्रेवल कीजिए, जब ट्रेवल करना आपके लिए आसान हो, क्यूंकि मौसम तदी पक प्लाइंसे की जो के सर्दी के मौसम में ज्यादा बकते हैं जैसे डेजब हीटर, इन ट्रे meno स्ट तो और वहाँ पर वह दुकांदार जो के इन अशिया का करते हैं चैस प्लाइट्रिक छेर्स फail के अलेक्र थाई, जैक्ट्रिक वर comprlich है क्या और जाध क्लुक्के जास तेरेंजेस चीज़ का सीजन आता कीमतें बढ़ जाती हैं। यगीनी तोर पर सर्दी की अश्या भी महंगी हमें नजर आ रही है। इस साल पिछले साल से कितरा फर्क पड़ा है। चीज़ें कितनी महंगी हुई हैं। मुक्तलिफ शेरों से हमारे नुमाइदगान जो हैं वो बाजारों में गए और उन्होंने जनाब दुकानदारों से बात करने की कोशिश की जिन इलाकों में जैसे के पिंडी है वहां पर ज्यादा थंड होती है। वहां पर लोग ठंड से निमटने के लिए इलेक्टरिक हीटर अगर समाल करें तो उन्हें कितनी किमत में मिल रहा है। ये उमर आसिफ हमें अपनी रिपोर्ट में दिखाएगे। ठंड की शिद्दत में हिद्दत के सामान की मांग बढ़ी। मगर गैसी कलत ने गैस हीटर्स की तो छुटी ही करा दी और दुकानों के दुलारे बन गए अलेक्टरिक हीटर्स। छोटे बड़े साइज नितने डिजाइन। दुकानदार कहते हैं वराइटी दुकान पर है और रे एट आसमान पर। खरीदार ही नहीं खुट दुकानदार भी महंगाई का रोना रोते हैं कहते हैं माल जितना महंगा होता जा रहा है काम उतना ही ठप महंगाई के तड़के ने घर और मकीनों को गरम रखने वाले हीटर इतने दूर कर दिये कि लोगों के लिए ठेन के वार सहना और भी दुश्वार हो गया कैमरामें जियाफत अबासी के साथ उमर आसिफ समार रावल पिंडी तो जनाब जब सरती आती हैं तो ऐसी चीजों की खिमते बढ़ जाती है लेकिन एक और चीज़ है यानि गरम मलबू साथ उनकी भी खिमते आसमान से बाते करती हैं अगर हम लुन्डा बाजारों की बात कर लें जहां पर हमें कभी-कभी ब्रैंड अच्छी चीजे मिल जाती जाती हैं, कभी-कभी ऐच्छी ब्रैंड की अच्छी कौपी मिल जाती ठाच्व की लेकिन उनकी ब्रैंटे लेकिन उनकी इसे किहमते पर यानि लुन्डा बाजारों में था यानि मत मात्या मरू का बढ़ जाएं लेकिन लुए असर पड़ा है सेद शहाब रह्मान ने रिपोर्ट तैयार की है आपको दिखादे है पिशावर में सरदी की शिदत में इजाफा हुआ तो लोगों ने गरम पहनाओं का इस्तिमाल शुरू कर दिया कुछ लोग तो ब्राइंडड जेकट और जर्सिया खरीद लेते हैं मगर मतवस्त तबके के लिए लंडा बाजार हमेशा इनकी अवलीन तरजी रही है इस बार भी पिशावर के मतवस्त तबके ने गरम मलबुसात खरीदने के लिए लंडे बाजारों का रुख कर लिया मगर ये क्या जहां स्वेटर गरम कोड और दीगर मलबुसात कुडियों मिलते थे सिर्फ खरीदार ही नहीं बलके दुकांदार भी महंगाई का रोना रो रहे हैं दुकांदारों ने कीमते ज्यादा होने की वज़ा टेक्स को ही करार दिया केहते हैं बाहर से अब माल डबल कीमत पर मंगवाना पड़ता है बाहर से जो माल मंगवाते थे पहले उस पर टेक्स कम थे अभी ज्यादा होगे क्योंके एक बंडल 6,000, 7,000 का मिलता था अभी वो 20,000, 8,000 का मिल रहा है लेकिन कस्टमर वो नहीं अफलोड कर सकते हैं बोलते हैं कि बहुते हैं कि महिंगाई है पहले कस्टमर तकरीवान हम 10,000 का सेल या 5,000 का कर दे थे अभी 5,000, 2,000, 3,000 यह रोजाना यह होते हैं पिशावर के लंडा बाजारों में माल भी बहुत और खरीदार भी बहुत मगर बढ़ती महिंगाई के बाइस ज्यादातर खरीदार, खरीदारी किये बगिर वापिस चले जाते हैं लंडा बाजार जो गरीव अफराद के साथ मतवस्त तब के काभी बरम कायम रखे हुए था मेंगाई के बाइस अब ये अवाम की पौन से दूर होता जा रहा है कैमरमें जकाउल्ला के साथ शाब और रहमान समा पिशावर तो शाब रहमान ने हमें बताया के पुशावर में गर्म मलबू साथ कितने महंगे हो गए हैं वो चाहें लंडा बाजारों के ही क्यों ना हो जारा कोईटा का रुख कर लेते हैं अब आपको लेकर जारें कोईटा क्योंके क्वेटा के खड़ी कबाब और सजी बहुत ज्यादा मशूर है नुरूला रफीन की रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं ब्रुष्टान अपने मुन्फरित और रवायती खुश जाइका खानों की वज़ा से मुल्क भर में अपने इन्फरादी हैसियत रखता है लजीज खाबों की बीनी बीनी खुश्भू शहरियों को दूर दूर से होटलो और फूट स्ट्रीट की जानिब खेंश लाती है इस डिश की त्यारी के लिए रान, दस्ती और कमर के पिछले हिसे के गोश्ट का इस्तमाल किया जाता है नमक लगाने के बाद लकडी या लोहे की सलाख पर परोकर आके करीब रख दिया जाता है सजीना सिर्फ मकामी अफराद में मुशूर है बलकि सुबे की दूसरे शहरों से भी लोग आकर इसके मज़े लेते हैं 35 मसालों से बनने वाली खड़ी कबाब की तियारी का तरीका भी खासा दिल्चस्प है जमीन में गड़ा खोद कर लकड़े में पुरोय सालिम बकरे को इसमें लटका दिया जाता है गड़े को लोहे की चादर से ढामकर उपर देखते हुए कोईले भी खेर दिये जाते हैं सर्दी आते ही फिश फराई की दुकानों पे भी रश बढ़ जाता है शहरी कहते हैं ठंडे ठंडे मौसा में गर्मा गम मसालेदार फिश फराई खाने का अपना ही मज़ा है सर्दी मौसा में खुश खुराई अफराद दोस्तों के साथ गफशप के इलावा चटपटे खानों से भी लुटफ अंडोस होते हैं यामरा टीम के साथ नूर आर्फीन समा कोईटा जबर्दास जी कोईटा जाना चाहिए एक तो मौसम बहुत अच्छा है लाँ बर्फबारी का भी महाल सोना है के बड़ा जबर्दास लगता है बर्फबारी होने भी वाली और ऐसे में महकमे माले जागे खड़ी कबाब खिलाएंगी तो इससे ची और क्या बात हो सकती है